तो सोम मतलब ये मधोश होने का दिन है ये ध्यान में रखकरी मंदिरों की प्राण प्रतिष्ठा की जाती थी जहां कहीं भी शक्तिशाली लिंग है, वहां विशेश प्रक्रियाएं होती है ताकि हमारा शरीर और हमारे आसपास की चीजें हमारे जीवन में रुकावट न बने नमस्कारम सद्गुरू, शिव भक्तों के लिए सोमवार विशेश क्यों होता है देखिए अब, चंदरमास एक खास तरीके से काम करता है यूँ कही है, और सतन अठाइस दिन इन अठाइस दिनों में चार चरण या चार हफते होते है आज ये मंडे ट्यूजडे सोमवार वो सोमवार है, तो सोम मतलब ये मधोशी का दिन है ये दिन मधोश होने के लिए शराप खाने में जाकर नहीं शिव जी के मंदिर में पर ये तभी प्रासंगिक होता अगर आप सिर्फ चंदरमास का अनुसरण कर रहे होते हैं तब महीने अलग होंगे, तारीकें भी अलग होंगी फिर सोमवार हमेशा उस दिन आता जो चंदर के हिसाब से प्रासंगिक है लेकिन आज हमने उसी शब्दावली को लिया है और इसे दूसरी प्राणाली में डाल दिया है जो मेट्रिक सिस्टम की तरह है एक, दो, तीन, चार, पांच पता नहीं क्यों उन्होंने एक महीने में सौ दिन या महीने में 10 दिन या ऐसा कुछ क्यों नहीं बनाया उन्होंने 30 का बनाया और जब ठीक से काम नहीं बना तो उन्होंने एक महीना 30 का, एक 31 का, 28 का, 29 का बनाया ये एक खिचडी कैलंडर है लेकिन ये दुन्या ने अपना लिया है क्योंकि ये पश्चिमी समाजों द्वारत होपा गया है और इसे आज कैलेंडर के एक मानक के रूप में लिया जाता है ये पूरा खिचडी है क्योंकि इसकी ग्रह प्रणाली से कोई प्रासंगिकता नहीं है चंदर कैलेंडर या चंदर सौर कैलेंडर जिसका हम पालन करते हैं वो ग्रह प्रणाली के तालमेल में है और महीने, सप्ता और दिन उसके हिसाब से बदलते हैं उस संदर में सोमवार कुछ प्रक्रियाव के लिए महतुपून होना प्रासंगिक है इन चीजों को ध्यान में रखकरी मंदिर बनाये जाते थे ताकि जब कोई मंदिर बनता है तो वो भी एक निश्चित तरीके से घटता और बढ़ता है सभी शिव मंदिरों में जहां भी एक शक्तशाली लिंग होता है उसके लिए विशिष्ट प्रक्रियाएं होती है ये सब ग्रहों की और उब ग्रह चंद्रमा की हमारे चारों और की स्थिती से संबंदित था क्योंकि हम समझते थे कि हमारा जीवन इन चीजों से जुड़ा है क्योंकि हमारी भौतिक संरचना यहां हमारा अस्तित्व ये कुमार का चक्र है जो हमें बनाता है तो इसके साथ तालमेल बनाए रखने के लिए ताकि हमारा शरीर और हमारे आसपास की भौतिक चीज़ें हमारे जीवन में रुकावट न बने तो चंदर कैलंडर ऐसे काम करता है जो ग्रह प्रणाली जिस तरह से काम करती है उसके साथ पूरे तालमेल में है तो इसी आधार पर इन चीज़ों को ध्यान में रख कर ही मंदिरों की प्रान प्रतिष्ठा की जाती थी